तो थैंक यू दोस्तों, आपने पूरे वीडियो को काफ़ी ध्यान से देखा। इसमें कम, कंपनी के सीईओ हमारे smart blockchain का इकोसिस्टम के बारे में आप लोगों को एजुकेट किए। दोस्तों मेरा नाम राहुल, मैं गया बिहार से बिलोंग करता हूँ और आज आप सभी लोगों को इस जूम प्रेजेंटेशन में मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज हम लोग काफ़ी अच्छे चीज़ पर डिस्कशन करने वाले हैं, काफ़ी अच्छा प्लान आपके साथ शेयर करने वाले हैं दोस्तों, जिससे आप अपने इनकम को कंटिन्यू रख सके। दोस्तों इनकम को कंटिन्यू रखने के लिए आपको ट्रेनिंग मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आप इस क्रिप्टो इंडस्ट्री में हो तो कोई भी इंडस्ट्री में ट्रेनिंग का बहुत बड़ा महत्व होता है। विदाउट ट्रेनिंग अगर आप प्रोजेक्ट में कंटिन्यू कर रहे हो, इस इंडस्ट्री में कंटिन्यू कर रहे हो, तो आप बहुत दूर तक नहीं जा पाओगे दोस्तों। ट्रेनिंग हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ऑलरेडी आपने पूरे प्रेजेंटेशन को ध्यान से देखा था। अभी आठ मिनट में कंपनी ने पूरा प्रेजेंटेशन वीडियो रेडी किया आप सभी लोगों का। उसमें बहुत सारा चीज हम लोगों को समझ में आया। इसमें मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वह है Ultima. Ultima क्या है दोस्तों? जो भी चीजें, जितना भी प्रोसेस आपके साथ हो रहा है उसका मैं जो चीज आप रिवॉर्ड में प्राप्त कर रहे हो वो Ultima, उससे आप बहुत सारा चीजें और कर सकते हो। तो मैं मैं आपको एक बार स्क्रीन शेयर करके आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहता हूँ चीजों को। दोस्तों आपके सामने smart blockchain ओपन है और मैंने आप सभी लोग को बताया है smart blockchain क्या है दोस्तों, smart blockchain क्या करता है, इसका काम क्या है। तो मैंने आप सभी लोग को पिछले प्रेजेंटेशन में बताया था कि smart blockchain मदद करता है लोगों को पैसा कमाने में, लोगों को पैसा सेव करने में और लोगों को पैसा मल्टीप्लाई करने में। हम सभी लोग पैसा कैसे कमा रहे हैं आप सभी को पता है। आप सभी लोग battle bull game प्ले कर रहे हो और आपको smart blockchain का वो इकोसिस्टम है battle bull game. और battle bull का जो bull token है वो आपको एवरी डे रिवॉर्ड आपको दे रहा है दोस्तों, किसी का दस डॉलर, किसी का बीस डॉलर। इसके लिए आपने क्या किया? कुछ नहीं, बस थोड़ा सा दो या तीन मंथ आप मेहनत किए, smart blockchain का इकोसिस्टम के जो गेम है उसको आप प्ले किए और आज उस प्ले करने की वजह से आप battle bull से अर्न कर पा रहे हो दोस्तों। दूसरा, अभी आपको दूसरा और तीसरा नहीं पता है कैसे करना है, उसमें क्या बेनिफिट हमें मिल सकता है। दोस्तों battle bull में जो bull token है आप देख सकते हो लगभग पाँच सौ तेरह टोकन, मेरा कर्सर जहाँ पे वहां पे आप देख सकते हो, जिसको छोटा नजर आ रहा है वो जूम करके देख सकते हो। तो जो bull token है दोस्तों पाँच सौ तेरह इसका सप्लाई है और लगभग एक लाख सत्रह हजार होल्डर्स bull token बना बना लिया दोस्तों। इसके वजह से जो प्रभाव पड़ रहा है आप Ultima पे भी देख सकते हो। Ultima का भी होल्डर्स लगभग साढ़े उनचालीस हजार होने वाला है दोस्तों। काफी तेजी से Ultima का भी ग्रोथ, Ultima की कम्युनिटी का भी होल्डर्स का भी ग्रोथ हो रहा है। तो bull token में जो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, रिवॉर्ड प्राप्त कर रहे हैं, अर्न कर पा रहे हैं, वो smart blockchain का एक पार्ट है। हाउ टू अर्न, पैसा कैसे कमाएँ, तो battle bulls के जरिए आप पैसा कमा सकते हो गेम को प्ले करके। लेकिन हम सभी लोगों को दो और चीज सीखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, अगर हमें कंटिन्यू करना है तो। अगर हम कंटिन्यू कर, नहीं करेंगे तो जो रिवॉर्ड हमारा आ रहा है दस डॉलर बीस डॉलर का, यह आपका कंटिन्यू नहीं आ पाएगा, क्योंकि आप मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हो दोस्तों। आप सबसे पहले स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी को समझिए, स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी काम कैसे कर रहा है। स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी का जो कैलकुलेशन है उसको आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आपको समझ में आएगा कि सेविंग और मल्टीप्लिकेशन कैसे काम करता है। तो स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी कैसे काम करता है दोस्तों, मैंने आपको हमेशा बताया और भी दोबारा से रिवाइज करता हूं। तो उसके लिए हम हम लोग smart wallet में अपना bull token फ्रीज करते हैं। तो उसमें मैं आपको smart blockchain ओपन करके अभी दिखा रहा हूं आपको कि सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी कैसे काम करता है। उसके बाद हम लोग समझेंगे कि हमें फ्रीजिंग और मल्टीप्लिकेशन क्यों जरूरी है। मीटिंग काफी इंपॉर्टेंट है, काफी लंबा होने वाला है, अच्छे से आप बैठ के हेडफोन का आप यूज कीजिए और चीजों को आप लिखिएगा तो और भी बेहतरीन आपको समझ में आएगा दोस्त। तो हम लोग अभी स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी बहुत सारे लोगों को पता नहीं कैसे काम करता है और बहुत सारे लोग उसका यूज कर रहे हैं। बहुत सारे लोग जो पुराने व्यक्ति हैं उनको भी ठीक से समझ में नहीं आता है कि स्प्लिटिंग टेक्नोलॉजी आखिर वर्क कैसे करता है, इसका कैलकुलेशन कैसे करना है और इसमें सेविंग और मल्टीप्लिकेशन कैसे काम करेगा, आपको आपको कैसे मदद करेगा अपने इनकम को रेगुलर रखने के लिए, जो अभी इनकम आपका आ रहा है इसको रेगुलर रखने के लिए दोस्तों। और इसको रेगुलर क्यों रखना है उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसे रेगुलर क्यों रखना है। अगर आप बात कर रहे हो bull token के स्प्लिटिंग से, आप सभी लोगों ने bull token को फ्रीज किया और रिवॉर्ड अर्न कर पा रहे हो। ये रिवॉर्ड आपको, जो रिवॉर्ड आप इंजॉय कर पा रहे हो दस डॉलर, बारह डॉलर, पंद्रह डॉलर का, ये रिवॉर्ड घटने वाला है। क्यों घटने वाला है कि जिस दिन टोकन एक्सचेंज पे लिस्ट होगा, कुछ समझदार लोग इस टोकन को मार्केट में सेल करेंगे और इस टोकन को खरीदने के लिए क्रिप्टो इंडस्ट्री के बड़े वेल्स, मतलब बड़े इन्वेस्टर बैठे होंगे। और जिस दिन मार्केट में टोकन जाएगा सब लोग खरीद के अपने smart wallet में स्टेकिंग करेंगे और जितना भी Ultima डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है कुछ लोगों के पास जाने वाला दोस्तों।
अगर हम लोगों ने एक्सचेंज पे सेल किया तो 90% लोग सेल ही करेंगे, उनको स्प्लिटिंग क्या पता है, वो तो एक्सचेंज पे सेल ही करेंगे। और बड़े इन्वेस्टर नवंबर में बाई करेंगे, स्प्लिटिंग करके सारा रिवॉर्ड, बड़ा अमाउंट में रिवॉर्ड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। फिलहाल bull token अभी क्यों सीमित है, क्यों जो रिवॉर्ड आ रहा है वो सम्मानजनक आ रहा है, क्योंकि इसमें अभी तक पैसा इंक्लूड नहीं हुआ है। पैसा का मतलब जितना भी रिवॉर्ड आ रहा है कस्टमर का खुद का मेहनत से वजह से आ रहा है। जो जितना ज्यादा बिलीव किया, जो जितना ज्यादा मेहनत किया, उसके पास उतना bull token आया और आज उस bull token से वो रिवॉर्ड अर्न कर पा रहा है। आज अगर मैं चाहूँगा कि मैं इस प्रोजेक्ट का डायमंड हूँ, मेरे पास लाख रुपया है और मैं bull token को ले लूँ एक bull token बिना मेहनत किए, तो ये पॉसिबल नहीं है कि मैं एक bull token बाई कर पाऊँगा बिना मेहनत मेहनत का। मुझे मेहनत करना पड़ेगा, मुझे सारा प्रोसेस करना पड़ेगा, मुझे गेम में बैटल प्ले करने पड़ेंगे, मुझे अर्न पर आवर इंक्रीज करना पड़ेगा। और मेरे पास तो पैसा है, मेरे पास उतना टाइम नहीं है जो मैं दे पाऊँगा चीजों पे। लोग सोचेगा जिसके पास पैसा कि मैं क्यों खेलूं बैटल्स बुल, क्या जरूरत है। लेकिन फिलहाल अभी जो ग्राउंड से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, जो स्टूडेंट हैं, जो प्रोडक्ट बेस में वर्क कर रहे हैं, आज हर एक व्यक्ति प्ले कर रहा है और उसका मेहनत, जितना मेहनत है उसके अकॉर्डिंग उसको रिवॉर्ड मिल रहा है। लेकिन मेहनत से अकॉर्डिंग जो रिवॉर्ड मिलेगा वो कब तक मिलेगा? वो सिर्फ नवंबर तक मिलेगा। जिस दिन टोकन मार्केट में लिस्ट होगा, कुछ लोग इसको मार्केट में सेल करने जाएँगे, बड़े इन्वेस्टर वहाँ बैठे हुए हैं, टोकन को बाई करेंगे, पहले टोकन को गिराएँगे कम से कम रेट में, लोग जल्दीबाजी में उसको सेल करेंगे और बड़े इन्वेस्टर क्या करें, टोकन को लेके फ्रीज करके सारा Ultima खाएँगे वो सारे लोग बैठ के। और जो भी व्यक्ति बेचने वाला है उसको तो खुशी मिल गया कि मुझे एक बार में 2000 1000 मिल गया, बस उसके लिए वही खुशी है। लेकिन उसको पता नहीं है वो 1000 उसको महीने में 1000 दे सकता है, लेकिन उस टाइप का जो नॉलेज है, उस टाइप का जो इंफॉर्मेशन है, वो कहाँ से लेके आ पाएगा, नहीं लेके आ पाएगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी जो डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, अभी जो रिवॉर्ड हमें मिल रहा है, उस रिवॉर्ड का सही तरीका से यूज करना मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगर हम नवंबर के बाद भी इस प्रकार का रिवॉर्ड अर्न कर पाए, कंटिन्यू अर्न कर पाए और इस प्रोजेक्ट के साथ हमेशा प्रॉफिट कर पाए दोस्तों, उसके लिए आपको फ्रीजिंग यानी कि सेविंग, स्प्लिटिंग आपको सीखना पड़ेगा, मल्टीप्लीकेशन, फ्रीजिंग यानी कि सेविंग और स्प्लिटिंग के साथ मल्टीप्लीकेशन, ये दो चीज आपको सीख-, सीखना पड़ेगा। बैटल्स बुल आपको रिवॉर्ड को कंटिन्यू नहीं कर पाएगा दोस्तों अकेला। इसीलिए मैं आपको स्प्लिटिंग सिखाना चाहता हूँ, स्प्लिटिंग समझाना चाहता हूँ, स्प्लिटिंग आखिर में वर्क कैसे करता है। उसके लिए मुझे अपना smart wallet ओपन करना पड़ेगा, जहां पे आप स्प्लिटिंग अच्छे से सीख पाओगे दोस्तों।
हम लोग bull token पे क्लिक करते हैं। bull token पे क्लिक करने के बाद हम लोग स्प्लिटिंग पे क्लिक करते हैं दोस्तों। जब हम लोग स्प्लिटिंग पे क्लिक करते हैं तो इस प्रकार का इंटरफेस हम लोग को देखने को मिलता है। अब देखिए इसमें चीजें हैं। सबसे पहला है डेली रिवॉर्ड, उसके बाद माई फॉर्जन स्प्लिट, मैंने मैंने कितना स्प्लिट को फ्रीज किया, टोटल मतलब पूरी दुनिया में कितने bull token फ्रीज हुआ और उसके अकॉर्डिंग अभी रिवॉर्ड एक bull token पे कितना आ रहा है। तो सभी सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, ये जो एक सौ one eighty three bull token जो फ्रीज है, ठीक है, उसमें क्या होता है, डिवाइड होके मिलता है दोस्तों। सबसे पहले ये जो टोटल Ultima कितना डिवाइड हो रहा है, पाँच Ultima डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। अब इस Ultima को भी समझना जरूरी है। ये Ultima का प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है। अभी पाँच Ultima का मार्केट वैल्यू तैतीस हजार दो सौ बिरानवे डॉलर है दोस्तों, thirty three thousand two hundred ninety two dollar five Ultima का मार्केट वैल्यू है। यानी कि पूरे मार्केट में पर डे कितना टोकन डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है पूरे bull token के कम्युनिटी में, तो लगभग थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर पूरे bull token की कम्युनिटी में फिलहाल डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है पर डे। उसमें आपका हिस्सेदारी कितना है, तो आपका हिस्सेदारी जो पता चलता है वो आपके टोटल फोर्जन अमाउंट में पता चलता है कि आपके पास कितना टोटल फोर्जन अमाउंट है। अगर पाँच Ultima की बात करें हम लोग, जिसका मार्केट वैल्यू thirty three thousand dollar है, वह eighty three अल्टी, एट्टी थ्री bull token में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। इसमें से एक bull token का हिस्सा लगभग आप देख सकते हो वन एटी वन डॉलर पड़ रहा है, वन एटी वन डॉलर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, मतलब थर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। अगर हम लोग एक Ultima के पे बात, सॉरी एक bull token पे बात करें तो वन एटी वन डॉलर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है दोस्तों। और यह आप देख सकते हो, ये जो, ये जो है पर डे इंक्रीज होते जाएगा, इंक्रीज होते, होते जाएगा। अभी तो स्लो इंक्रीज हो रहा है, इसका पीछे क्या वजह है कि मेहनत, अभी जितना भी प्रोसेस हो रहा है वो मेहनत से हो रहा है। पाँच सौ टोकन अभी पे आउट होके वॉलेट में पड़ा हुआ है, उसको पता नहीं कि फ्रीज कैसे करना है। वो 500 bull token में से सिर्फ 183 फ्रीज है, क्योंकि उसी को पता है कि फ्रीजिंग कैसे करना है। यानी कि 300 टोकन सिर्फ वॉलेट में पड़ा हुआ है, उसको फ्रीजिंग करने के पता ही नहीं है। वो क्या करेगा, वो वेट करेगा 1 नवंबर का। जिस दिन टोकन 1 नवंबर को लिस्ट होगा मार्केट में, एक्सचेंज पे ट्रेड होगा, वो सारा टोकन जाएगा एक्सचेंज पे। और उस टोकन को लेने के लिए कौन बैठा रहेगा? बड़े इन्वेस्टर, जो ultima business के बड़े वेल्स हैं। ओके, उन, उनका नजर क्या है? उनका नजर है 181 डॉलर पे, यानी कि एक bull token per day 181 dollar बना के दे रहा है। ठीक है, तो वह सबसे पहले bull token का प्राइस को गिराने का प्रयास करेंगे, उसके बाद टोकन मार्केट से खाली करने का प्रयास करेंगे। जिस दिन टोकन मार्केट से खाली होगा, मार्केट का में टोकन हाई जाएगा दोस्तों, ऑलमोस्ट ऊपर। ठीक है, तो अभी जो रिवॉर्ड आ रहा है यहाँ पे, ये जो टोकन अभी फ्रीज हो रहा है, ये टोकन कहाँ से आया? सिर्फ मेहनत से। किसी कोई बाई कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। आपका मेरा पूरे कम्युनिटी में जितना भी bull token के होल्डर्स हैं, battle bulls प्लेयर हैं, वो सारा का मेहनत से जो टोकन बना है, उनका अर्न पर आवर इंक्रीज करने, दिन रात मेहनत करके, रे रिवॉर्ड क्लेम करके, उनसे बना है मेहनत करके दोस्तों। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, 183 डॉलर मेहनत से बना है, लेकिन जब एक्सचेंज पे लिस्ट होगा, ये, ये जो टोटल फ्रीजिंग है काफी तेजी से इंक्रीज होगा। अब अगर 5 टोकन आ रहा है और 183 में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो हमें रिवॉर्ड कितना मिल रहा है? एक bull token पे 181। अगर 500 टोकन फ्रीज हो जाएगा टोटल, तो 5 टोकन के डिस्ट्रीब्यूशन पे कितना मिलेगा हम लोगों को? लगभग नब्बे डॉलर। कितना मिलेगा? नब्बे डॉलर पर डे। कितना डॉलर मिलेगा? नब्बे डॉलर। यानी कि आज अगर आपका रिवॉर्ड पांच डॉलर का है, रिवॉर्ड कितना हो जाएगा? डायरेक्ट आधा, अढ़ाई डॉलर का। जिसका रिवॉर्ड दस डॉलर का है उसका रिवॉर्ड कितना हो जाएगा? पांच डॉलर का। और धीरे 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 घटेगा दोस्तों। यहाँ पे अगर रिवॉर्ड को बढ़ाना के लिए ultima token के जो प्राइस है उसको बढ़ना पड़ेगा, तब यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन डॉलर है वो बढ़ेगा, तो आपका जो पर डे का जो रिवॉर्ड है वो बढ़ेगा दोस्तों। लेकिन ultima token का प्राइस काफी धीरे धीरे बढ़ेगा, क्योंकि यह हाइपर डिफ्लेशन मॉडल पे काम करता है, इसका कुछ रूल और रेगुलेशन है, इसको बार बार लिक्विडिटी बनाना पड़ता है और लिक्विडिटी ऊपर ले जाता है, इसको वापस बनाना पड़ता है, वापस ले जाता है। इसका एक प्रोसेस है जो हाल्विंग टू हाल्विंग का प्रोसेस है इंक्रीज करने का। लेकिन bull token फ्रीज करने का कोई प्रोसेस नहीं है फिलहाल, अभी मेहनत से फ्रीज हो, हो रहा है। नवंबर में लिस्ट होगा तो पैसा से फ्रीज होगा, और मेहनत हम लोग कितना भी करते रहेंगे, जो बड़े वेल्स होंगे वो मार्केट से टोकन उठाएँगे और फ्रीज करने वाले हैं दोस्तों। तो पर डे यहाँ पे आप देखो, देखोगे आप नवंबर में लगभग 500 से 1000 टोकन फ्रीज हो जाएगा दोस्तों। अगर 500 टोकन फ्रीज होता है तो आप, आपको पता है कि रिवॉर्ड कितना हो जाएगा। रिवॉर्ड यहाँ पे अभी आप देख सकते हो 180 से 90 हो जाएगा, और 1000 टोकन फ्रीज हो जाएगा तो 90 से 45 डॉलर का इनकम हो जाएगा दोस्तों। यानी कि जिसका रिवॉर्ड 5 डॉलर का आ रहा है उसका रिवॉर्ड 1.5 डॉलर का आएगा दोस्तों। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें करना है दोस्तों कि जितना भी रिवॉर्ड आपका पर डे आ रहा है उसको सेव करना है। कैसे सेव करना है रिवॉर्ड को, क्योंकि अभी अभी अगर आप टोकन को बेचोगे जो रिवॉर्ड आ रहा है वो डॉलर में नहीं आ रहा है। सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि जो रिवॉर्ड हमें आ रहा है वो Ultima में आ रहा है दोस्तों। और Ultima एक मार्केट का टोकन है बिटकॉइन की जैसा, जिसका रेट बढ़ता है घटता है बढ़ता घटता है। लेकिन Ultima का प्राइस अभी बढ़ने वाला है कि इसकी हाल्विंग काफी नजदीक है। यानी कि जो भी रिवॉर्ड आपका अभी जमा है, जैसे मेरा रिवॉर्ड चौसठ डॉलर का जमा है, क्योंकि प्राइस अभी छह हजार सत्तर है, छह हजार छह सौ सत्तर है, और यह प्राइस काफी जल्द दस हजार बारह हजार में जाएगा। तो मेरा चौसठ डॉलर कितना हो जाएगा, मेरा चौसठ डॉलर हो जाएगा दोस्तों एक सौ बीस डॉलर। जो मैंने रिवॉर्ड कमाया है वो अगर मैं बचा के रखूँगा तो मेरा कितना हो जाएगा, ऑलमोस्ट टू एक्स हो जाएगा। अगर मैं अभी बेच के पैसा ले लूँगा तो मुझे सिक्सटी फोर डॉलर पे ही डील डन करना पड़ेगा मुझे। लेकिन मुझे नहीं, मुझे पता है कि टोकन की हाल्विंग होने वाली है, टोकन का रेट इंक्रीज होने वाला है दोस्तों। इसे हम लोग को क्या करना है, होल्ड करना है दोस्तों। अब होल्ड कहाँ करना है, यानी कि होल्ड करने का मतलब सेव करना, यानी कि smart blockchain का दूसरा प्रोसेस हमेशा याद रखिएगा। सेविंग कहाँ करना, सेविंग आपको आपके वॉलेट में डैशबोर्ड पे सेव नहीं करना, इससे कोई फायदा नहीं होगा आपका। आपको वापस जाना पड़ेगा Ultima के अंदर, और इसके पास भी एक टेक्नोलॉजी है जो bull token के पास है, वह है स्प्लिटिंग। इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, इस फ्रीजिंग टेक्नोलॉजी के मदद से आप सेव कर सकते हो टोकन। तो आपको फ्रीजिंग में जाना है दोस्तों, और फ्रीजिंग में जाके आपको वापस से सारा टोकन को फ्रीज करना पड़ेगा दोस्तों यहाँ पे। अच्छा, फ्रीजिंग करने से क्या फायदा होगा आपको, मान लीजिए कि आपने फ्रीजिंग किए, ठीक है, तो आपको आप देख सकते हो पर डे पांच डॉलर का रिवॉर्ड एक Ultima फ्रीज करने पे आपको मिलेगा। उसके अकॉर्डिंग आपका जितना Ultima है उसके अकॉर्डिंग आपको डॉलर यहाँ पे मिलता रहेगा दोस्तों। तो फ्रीजिंग कहाँ करना है, सेविंग कहाँ करना है, Ultima में फ्रीजिंग करना है आपको। अच्छा, फ्रीजिंग करने से क्या फायदा होगा आपको? सबसे पहले आपको पाँच Ultima डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, एक Ultima पे पाँच डॉलर का रिवॉर्ड मिल रहा है आप सभी लोगों को। और आपका जितना भी Ultima फ्रीज होगा, आपका जितना भी Ultima फ्रीज होगा उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। इसमें भी वही फॉर्मूला है, पाँच Ultima डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है और टोटल जितना Ultima फ्रीज है उसमें इक्वली क्या होगा, डिवाइड हो जाएगा। और आपका कितना टोकन है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे रिवॉर्ड में मिल जाएगा दोस्तों। पहला काम। दूसरा काम दोस्तों, अगर आप यहाँ से Ultima exchange पर भेजते हो, मान लो मुझे एक्सचेंज पे भेजना है, अभी आप भेजोगे तो पाँच परसेंट आपको फ्रीजिंग फीस लगने वाला है। मुझे नहीं लग रहा है, क्यों नहीं लग रहा मुझे? मुझे सिर्फ बर्निंग फीस ही क्यों देना पड़ रहा है, बाकी लोगों को फ्रीजिंग फीस क्यों देना पड़ रहा है दोस्तों? क्योंकि उनका Ultima सेव नहीं है, यानी कि फ्रीज नहीं है। मान लिया जाए कि आपने यहाँ पे जो भी रिवॉर्ड आपने कमाया, सौ डॉलर, दो सौ डॉलर, पचास डॉलर का, उसको आपने फ्रीज कर लिया है। जैसे मैंने फ्रीज किया, यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने zero point one Ultima freeze कर लिया जो मैंने bull token से कमाया। अब मैं कोई भी ट्रांजेक्शन करूँगा, ठीक है, तो मुझे जीरो पॉइंट वन Ultima का ट्रांजेक्शन मैं हर चौबीस घंटा में कर सकता हूँ बिना पांच परसेंट फ्रीजिंग फीस दिए हुए। अब कुछ लोग होशियार लोग होंगे जो बोले मुझे फ्रीजिंग नहीं करना है, मुझे डायरेक्ट ट्रांजेक्शन करना है, तो उनके लिए मैं आपको बता दूँ कि अगर आप मान लीजिए कि सौ डॉलर का पर डे ट्रांजेक्शन कर रहे हो, सौ डॉलर का पर डे ट्रांजेक्शन कर रहे हो, आपका कितना कट रहा है? पांच परसेंट, यानी कि पांच डॉलर कट रहा है आपका। और आपने बीस दिन ट्रांजेक्शन किया तो आपका कितना कट गया? सौ डॉलर तो आपका कट गया। यानी कि आप बीस दिन में सौ डॉलर बचा सकते थे, लेकिन आपने फ्रीजिंग नहीं किया तो आपका सौ डॉलर कट गया दोस्तों। लेकिन उतना दूर तक आपको सोचना पड़ेगा, कैलकुलेशन करना पड़ेगा और बताने वाला भी कोई होना चाहिए। तो इस तरह से फ्रीजिंग करना मोस्ट इंपोर्टेंट है अगर आप ट्रांजेक्शन में पांच परसेंट फ्रीजिंग फीस बचाना चाहते हो तो। और जो भी आप फ्रीजिंग करोगे दोस्तों, वो फ्रीजिंग अगर आप पहले किए होते, होते तो आप तक अभी आपका अनफ्रीज के लिए रेडी होता है। देखिए मेरा सारा Ultima जो भी मैंने सत्ताईस तारीख से पहले किया, फ्रीज किया, वो सारा Ultima मेरा रेडी टू अनफ्रीज है, यानी कभी भी अनफ्रीज कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं, जब जरूरत पड़ेगा एक्सचेंज पे बेच सकते हैं। ये फ्रीज है इसका मतलब है नहीं कि भाई फ्रीज रहेगा कंपनी अपने पास रखे, नहीं, मैं कभी भी अनफ्रीज करके बेच सकता हूँ। लेकिन अगर आप अभी फ्रीजिंग टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे दोस्तों और अपना पांच परसेंट फ्रीजिंग फीस बचाना चाहते हो और पांच डॉलर का डिस्ट्रीब्यूशन में भाग लेना चाहते हो, तो अभी आपको जो भी फ्रीजिंग करोगे उसमें जो टाइमिंग चलेगा आपका वन मंथ का टाइमिंग पर, यानी वन मंथ के बाद आपका रेडी टू अनफ्रीज हो जाएगा दोस्तों। और वन मंथ में आप ना जाने कितने डॉलर का ट्रांजेक्शन कर लोगे, मान लीजिए कि आपने सौ Ultima, सौ डॉलर का ही ट्रांजैक्शन आप पर डे Ultima का कर रहे हो और आपका तो सौ डॉलर का फ्रिज नहीं होगा तो आप तो दो सौ डॉलर का फ्रिजिंग फीस ही दे दोगे महीना में, जो दो सौ डॉलर आप बचा सकते हो। यानी कि क्या कर सकते हो आप, बचाने का मतलब सेविंग। तो smart blockchain का दूसरा फंक्शन सेविंग कैसे यूज करना है, Ultima का फ्रीजिंग करके दोस्तों, सेविंग। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट मल्टीप्लिकेशन, यानी कि अपने रिवॉर्ड को किस प्रकार से मल्टीप्लाई करना है। अभी आप एक फंक्शन यूज कर रहे हो bull token, और आप पर डे दस डॉलर बारह डॉलर का रिवॉर्ड अर्न कर पा रहे हो दोस्तों। ये रिवॉर्ड कब तक मिलेगा पता नहीं, लेकिन कंटिन्यू मिलेगा आपको, थोड़ा थोड़ा रिवॉर्ड आएगा। लेकिन जो भी आपने सेविंग किया, रिवॉर्ड अर्न किया bull token से और Ultima के फ्रीजिंग में सेविंग किया, अब उसे मल्टीप्लाई करना है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए पहला प्रोसेस है आपको डीफाई में रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, क्योंकि डीफाई एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो आपके एसेट को मल्टीप्लाई कर सकता है, डीफाई। तो डीफाई में आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको एक एक्टिव मेंटर की जरूरत पड़ेगी। एक्टिव मेंटर का लिंक से आप डीफाई में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और डीफाई में कंपनी एक प्रोमो चलाएगा फर्स्ट नवंबर से दोस्तों, जिसमें आपको 500% कंपनी का दूसरा स्प्लिट जिसका नाम है booster two one two point one, वो आपको मिलने वाला दोस्तों, फाइव पाँच सौ परसेंट। अगर आप बूस्टर को आपको कैसे करना है, बूस्टर को आपको कैसे खरीदना है चाहे बाई करना है, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, बस जो Ultima आपने सेव किया वन मंथ के लिए, उसको वन ईयर के लिए खाली सेव करना है। बस सेविंग, सेविंग टेक्नोलॉजी से ही मल्टीप्लिकेशन कनेक्ट है। हर एक प्रोडक्ट दूसरे प्रोडक्ट के साथ कनेक्ट है, जैसे कि अर्निंग, सेविंग और मल्टीप्लिकेशन तीनों एक साथ कनेक्ट है। आप bull token से क्या कर रहे हो, अर्न कर रहे हो, Ultima में आप सेव कर रहे हो। अब सेव कितना है, वन मंथ का या वन ईयर का। अगर आप वन मंथ से वन ईयर के लिए सेविंग करते हो तो आपका पांच परसेंट का फ्रीजिंग फीस तो नहीं कटेगा, वन ईयर तक नहीं कटेगा क्योंकि आपका टोकन वहां पे फ्रीजिंग है। साथ ही साथ ऑलमोस्ट अगर आप 110 यूरो से या 220 यूरो, लगभग 110 डॉलर से लेके 220 डॉलर का Ultima आपने अगर वन ईयर के लिए फ्रीज किया तो कंपनी आपको बूस्टर स्प्लिट देता है दोस्तों। बूस्टर स्प्लिट से क्या फायदा होगा, पाँच Ultima आप, आप यहाँ पे बूस्टर स्प्लिट से बना सकते हो। पाँच Ultima पर डे हिस्सेदारी आप पाँच Ultima का ले सकते हो। यह आपको फ्री ऑफ कॉस्ट गिफ्ट में मिलने वाला है, क्योंकि आप वन ईयर के लिए सेविंग कर रहे हो Ultima को। उसके बाद वन ईयर के लिए जो Ultima आपका सेविंग है वो आपको Ultima पूल से पाँच Ultima के डिस्ट्रीब्यूशन में भाग लेके आपको रिवॉर्ड देगा और आपका पाँच परसेंट फ्रीजिंग फीस एक साल के लिए बचाएगा। तो पहला बूस्टर स्प्लिट से, दूसरा Ultima स्प्लिट से दोस्तों, और साथ साथ तीसरा पाँच परसेंट फ्रीजिंग फीस से आपको बचाएगा। तो कितना पैसा आप बना सकते हो दोस्तों। तो यहाँ से आप अर्न कर सकते हो, यहाँ से आप सेव कर सकते हो और यहाँ से आप टोकन को मल्टीप्लाई कर सकते हो दोस्तों। रिवॉर्ड आपका पहले एक आ रहा था bull token से, अभी आपका तीन आएगा सेविंग Ultima से, जो वन ईयर के लिए आपने सेव, सेव करोगे, और तीसरा बूस्टर स्प्लिट जो आपको वन ईयर के लिए सेव करने पे कंपनी की तरफ से गिफ्ट मिलेगा दोस्तों, जो आपको डीफाई में रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही मिलेगा, उससे पहले आपको। और smart wallet में आप डायरेक्ट नहीं कर सकते हो, उसके लिए डीफाई में आपको आना पड़ेगा। डीफाई के अलावा कहीं पर भी इस प्रकार का प्रोसेस आप नहीं कर पाओगे दोस्तों। और तीसरा, जो चौथा सॉरी, जो आप बूस्टर स्प्लिट आपको गिफ्ट में मिलेगा, इसे क्या कर सकते हो, एक्सचेंज पे सेल कर सकते हो दोस्तों। जब आपको जरूरत पड़ा Ultima के, जैसे आप Ultima आपका जैसे आप अनफ्रीज हो, हो जाएगा, आप सेल कर सकते हो। उसी प्रकार से जो गिफ्ट में आपको मिलेगा बूस्टर स्प्लिट, उसे भी आप क्या कर सकते हो, सेल कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑलरेडी बूस्टर स्प्लिट लिस्ट है मार्केट के अंदर पे, और इसका भी प्राइस आपको मैं दिखा देता हूँ। ऐसा नहीं कि ट्रेड होना, लिस्ट होना बाकी है, इसे मैं आपको दिखा सकता हूँ मैं। आप देख सकते हो जो आपको वन ईयर के लिए सेविंग पे जो रिवॉर्ड आपको मिलेगा, आप देख सकते हो बूस्टर स्प्लिट ये आपको ट्रेड हो रहा है दोस्तों, वन थर्टी डॉलर में अभी ट्रेड हो रहा है। और आपको एक सौ दस डॉलर में कितना मिलेगा, फाइव हंड्रेड परसेंट, यानी कि पांच गुना बूस्टर स्प्लिट मिलेगा फर्स्ट नवंबर को। तो कम से कम एक सौ दस डॉलर, दो सौ बीस डॉलर लेके आप रेडी रहिए फर्स्ट नवंबर को बूस्टर स्प्लिट में सबसे बड़ा पैकेज लेने के लिए दोस्तों, क्योंकि वो ऑफर सिर्फ तीन दिन का या दो दिन का रहेगा, नवंबर फर्स्ट नवंबर, सेकेंड या थर्ड नवंबर तक। उसके बाद वह आधा हो जाएगा, यानी कि चार सौ परसेंट हो जाएगा, यानी कि आप पाँच सौ परसेंट का प्रॉफिट लेने से चूक जाओगे शायद। तो इस प्रकार से आप Battle Bulls का अर्न किया हुआ पैसा Ultima फ्रीजिंग में सेव करके बूस्टर स्प्लिट से मल्टीप्लाई कर सकते हो दोस्तों। इसके लिए ये सारा प्रोसेस बताने के लिए एक डी फाइव का एक्टिव मेंटर की जरूरत है आपको बस। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। बाकी मैं इनवाइट करना चाहता हूँ और भी अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए अभिमन्यु सर को चीज़ों को। तो अगर अभिमन्यु सर कंफर्टेबल है तो मैं आपको सर से मिलाना चाहता हूँ। सर इस प्रोजेक्ट में लगभग ऑलमोस्ट फोर से फाइव ईयर से काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट के साथ कनेक्ट होके, और काफ़ी लोगों को सर ने ये तीनों फंक्शन के बारे में सिखाया और सारे लोग अर्न कर पा रहे हैं। इसमें एक और फंक्शन था जिसको अभी जो मार्केटिंग से कनेक्ट है, जिसमें आप और भी बड़ा चीज़ कर सकते हो, और तीसरा पार्ट आपको अभिमन्यु सर के द्वारा क्लियर होगा दोस्तों। उसके बाद अगर किसी का कोई क्वेश्चन होगा तो आप जरूर हैंड रेज कर सकते हैं, मैं आपको इनवाइट करूंगा दोस्तों। तो अभिमन्यु सर आप कंफर्टेबल हैं, आप हैंड रेज कीजिएगा सर। अभिमन्यु सर, हाँ अभिमन्यु सर कंफर्टेबल है तो सर मैं आपको अनम्यूट का रिक्वेस्ट भेजा हूँ। Most welcome.
Thank you thank you thank you thank you so much. सबसे पहले तो आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और कल की जो मीटिंग नहीं हो पाई इसके लिए हमें खेद है कि क्योंकि कल अ, पूरे बिहार में बाढ़।